Hello traders, welcome to a digital blogger. मैं हूं Manmohan Thakur, technical analyst stock Pathshala से, और आज हम बात करेंगे parabolic SAR indicator के बारे में। Parabolic SAR indicator हमें ट्रेंड रिवर्सल के बारे में बताता है और ये आपको बताएगा कि कब हमारा ट्रेंड रिवर्स होने वाला है। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप किस तरह से इस indicator का इस्तेमाल करके अपने ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हैं और इसमें ट्रेड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो अभी आप जैसा देख सकते हैं कि हमने ट्रेडिंग व्यू में लॉगिन कर लिया है और आप इसके लिए कोई भी अपना ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये indicator जो parabolic SAR indicator है ये लगभग सारे ब्रोकर्स फ्री में प्रोवाइड करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर अभी अभी हम इंडिकेटर्स में जाएंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे parabolic SAR. ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमें दूसरे नंबर पे आ गया है parabolic SAR. हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कुछ dots हमारे पास आ गए हैं जो कि हमें ये parabolic SAR दिखा रहे हैं। अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे होगे कि ये dots है। अगर आप यहाँ पर सेटिंग चेंज करना चाहे तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके यहाँ से भी सेटिंग चेंज कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे आप ये ये जो आपके सामने सार बन के आ रहा है यहाँ पे आप इस पे यहाँ पे सेटिंग बटन पे क्लिक करके यहाँ से सेटिंग चेंज कर सकते हैं। जो इसकी ये वैल्यू वाली सेटिंग्स है इसे आप चेंज ना करें, क्योंकि इसे डिफ़ॉल्ट सेटिंग ही सबसे बेस्ट सेटिंग माना जाता है। अभी यहाँ पर हम देख सकते हैं कि आपकी जो ये dots आ रहे हैं आप इनको किस तरह से देखना चाहते हैं। आप इसे लाइन में भी देख सकते हैं। हम यहाँ पे सर्कल सेलेक्ट करेंगे और हम यहाँ पर इसकी थिकनेस को बढ़ा देंगे थोड़ा। अभी आप देख सकते हैं कि जब ये dots जो हमारे हैं, जब ये प्राइस पॉइंट से ऊपर है तो हमारा बेरिश ट्रेंड शुरू हो जाता है, और जो हमारे डॉट जब प्राइस पॉइंट से नीचे है तब ये बुलिश ट्रेंड शुरू होता है। जब इसका प्राइस था चौदह सौ बारह रुपये तो ये ऊपर चला गया, और अगर आप यहाँ पर इसमें शॉर्टिंग करते तो आप देख सकते हैं कि चौदह सौ से लेके यहाँ पर ये अभी नौ सौ तक, मतलब लगभग पाँच सौ पॉइंट का आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिलता। इसी तरह से जब आपका बुलिश ट्रेंड होता है तो ये जो dots है ये आपके प्राइस के नीचे आ जाते हैं, और जब तक ये प्राइस के नीचे है तब तक आपका बुलिश ट्रेंड रहेगा। जैसे ही ये प्राइस पॉइंट से ऊपर यहाँ पर चले जाते हैं वैसे ही आपका बुलिश ट्रेंड खत्म होकर बेरिश ट्रेंड शुरू होता है। दोस्तों आपको इसमें ट्रेड करने से पहले इस बात का ध्यान देना होगा कि ये फॉल्स सिग्नल भी देता है। फॉल्स सिग्नल कैसे देता है? जब हमारी मार्केट ट्रेंडिंग मार्केट होती है उसमें तो ये हमें बहुत ही सही इंडिकेशन देगा, बट जब हमारी मार्केट साइडवेज होती है, मतलब जब वो एक रेंज बाउंड मार्केट होती है तो हमें ये बहुत सारे फॉल्स सिग्नल्स देता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको बहुत सारे फॉल्स सिग्नल मिल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप यहाँ पर इस पॉइंट पे अपनी सेलिंग शुरू कर देते या आप शॉर्टिंग शुरू कर देते इस होप से कि अभी हमारा प्राइस नीचे जाएगा, तो आप यहाँ पर एक बहुत ही लूजिंग ट्रेड ले लेते जहाँ पे आपको जीरो परसेंट प्रॉफिट होता, बल्कि इससे ज़्यादा लॉस ही होता। अभी आप देख सकते हैं कि अगर आप यहाँ पे इस indicator की मदद से शॉर्टिंग कर देते हैं तो आपका मोस्ट प्रोबेबली जो stop-loss है वो हिट हो जाएगा। अगर आपने stop-loss लगा रखा है तो आप stop-loss हिट कर जाएगा और यहाँ से आप देख सकते हैं कि मार्केट ऊपर ही जाती है, नीचे नहीं आती। तो दोस्तों, अभी आप कहोगे कि अगर ये इतने फॉल्स सिग्नल्स दे रहा है तो हम इसे क्यों यूज़ करें। ऐसी बात नहीं है कि ये आपको हर बार फॉल्स सिग्नल्स देगा, लेकिन आपको इसे इन अ कॉम्बिनेशन यूज़ करना होगा। तो अभी हम देखेंगे कि इसे in a combination with moving average आप किस तरह से अपने बहुत ही सही सिग्नल निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम इंडिकेटर्स में दोबारा जाएंगे और यहाँ पे हम सर्च करेंगे मूविंग एवरेज। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये जो ब्लू लाइन है ये मूविंग एवरेज की लाइन आ गई है। मैं यहाँ पे dots का कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको देखने में इजी रहे। मैं यहाँ पे dots का कलर ग्रे कर देता हूँ। अभी आप देख सकते हैं कि ये जो हमारी ब्लू लाइन है ये मूविंग एवरेज की लाइन है। अगर आप इस लाइन पे डबल क्लिक करोगे तो आप सेटिंग में चले जाओगे और हम इसका यहाँ पर साइज बड़ा कर देंगे ताकि आप थोड़े और इजी समझ पाएँ। अभी हमने इसमें इनपुट्स में हमें लेंथ जो है दोस्तों आपको ये याद रखना होगा। कई traders इसे 200 भी यूज़ करते हैं, बट हम 50 की मूविंग एवरेज यूज़ करेंगे। अभी दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि मूविंग एवरेज ने यहाँ पे प्राइस को अप टू डाउन क्रॉस किया है और जो मूविंग एवरेज है वो हमारे प्राइस के नीचे चल रही है। जैसा कि अगर आपने अभी मूविंग एवरेज का कॉन्सेप्ट अगर आपको पता हो तो अगर मूविंग एवरेज आपके प्राइस के नीचे है तो ये एक बुलिश ट्रेंड का इंडिकेशन देती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारी मूविंग एवरेज जो parabolic SAR को भी कट कर रही है, parabolic SAR जो आपका indicator है ये भी इस लाइन से ऊपर है और आपका प्राइस भी इस लाइन से ऊपर है। और जब तक ऐसी कंडीशन आपके पास बनी रहेगी कि आपका parabolic SAR भी इससे, इस लाइन से ऊपर रहेगा और आपका प्राइस पॉइंट भी ऊपर रहेगा। अगर आपको यहाँ पे सेलिंग का सिग्नल भी आ रहा है, अगर आपको ट्रेंड रिवर्सल का सिग्नल भी आ रहा है, तो भी आप यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे।
जब तक आपकी मूविंग एवरेज जो है प्राइस को डाउन टू अप क्रॉस नहीं कर देती। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर आप यहाँ पर एंट्री ले लेते तो मोस्ट प्रोबेबली आपको यहाँ पर एग्जिट करना पड़ता अगर आप ओनली parabolic SAR का यूज़ करके करते, क्योंकि यहाँ पर इसने क्लियर इंडिकेशन दे दिया कि ये डाउन ट्रेंड होने वाला है। बट ये होता है, डाउन ट्रेंड भी होता है, बट उसके बाद ही अगर आप इसको लार्ज व्यू पे देखो तो ये एक अप ट्रेंड मार्केट है, जो कि इसमें आपको कुछ कुछ फॉल्स सिग्नल्स भी मिल रहे हैं। बट अगर आप इसमें मूविंग एवरेज का इस्तेमाल करते हो तो आपको एक क्लियर इंडिकेशन मिलेगा कि आपको कब बाय करना है और कब सेल करना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, अगर ये साइडवेज मार्केट है तो हमारा प्राइस अभी आप यहाँ पर डिसाइड नहीं कर सकते कि आपको कहाँ एंटर करना है और कहाँ एग्जिट करना है। जैसे कि मैंने पहले बता दिया था, जो आपका parabolic SAR indicator है ये सिर्फ ट्रेंडिंग मार्केट में काम करेगा। अभी यहाँ पर एक और एग्जांपल आप देख सकते हैं कि अगर आप इस पॉइंट पे अगर आप अपनी एंट्री ले लेते नाइन सिक्सटी एट रुपीज़ पे अगर आप अपनी एंट्री ले लेते तो आपको लगभग इस पॉइंट पे, और अगर आप अपना एग्जिट करते तो लगभग 300 पॉइंट का आपको यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर एक और स्टॉक का एग्जांपल हम ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर अडानी के शेयर को सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पर अडानी इंटरप्राइजेज, अगर आप यहाँ पर अब देखें दोस्तों कि यहाँ पर एक इसमें अभी जो ट्रेंड चल रहा है वो एक बुलिश ट्रेंड ही चल रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ पर अभी देख सकते हो कि अगर आप अभी जैसे ही ये प्राइस इसके नीचे आता है, यहाँ पर जैसे ही इसने अपनी parabolic SAR और प्राइस को क्रॉस करके ये प्राइस के नीचे आ जाता है तो आप यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं। अगर आपने यहाँ पर अब एंट्री ली होती लगभग एक सौ चालीस रुपये पे, अगर आपने 140 पे एंट्री ली होती तो अभी तक दोस्तों ये अप ट्रेंड में ही है। अगर आपने 140 पे एंट्री ली होती तो ये अभी चल रहा है तेरह सौ दो रुपये पे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा, लगभग 1000% का दोस्तों। तो यहाँ पर आपको 1000% का प्रॉफिट मिलता, जो कि एक बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है। और अभी भी अगर इन इस ट्रेड में जिसने भी एंट्री ले रखी है, मैं उसे यही एडवाइस करूँगा कि वो अपनी एंट्री ना छोड़े, और ये अभी और भी ऊपर जाने वाला है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा अभी ये बुलिश ट्रेंड का इंडिकेशन हमारा parabolic SAR indicator भी दे रहा है, और हमारा जो मूविंग एवरेज की लाइन है वो भी इसके प्राइस के नीचे है। तो अभी आपने देखा कि किस तरह से हम parabolic SAR indicator का इस्तेमाल करके अपने ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हैं। और भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए बने रहिए अ Digital Blogger के साथ। और हाँ, हमारी ऐप स्टॉक पाठशाला को इंस्टॉल करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much, bye bye.